Good morning everyone, welcome to civil services study. Practice set number ये 120 है UP-PCS के लिए प्रैक्टिस करेंगे। इसमें हम History के प्रश्नों पर, History अपनी चल रही है काफ़ी दिन से, और टॉपिक का नाम है ब्रिटिश प्रशासनिक और आर्थिक नीतियों का विकास। ठीक है, ब्रिटिश प्रशासनिक और आर्थिक नीतियों का विकास, उसी के आगे से कंटिन्यू करेंगे जहां तक 119 के टेस्ट में हो गया था। इन सभी टेस्ट का Pdf प्राप्त कर सकते हो, फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हो पेड Telegram ग्रुप से, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप कर दीजिए। और इसकी Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 120 या फ्यूचर में जो भी टेस्ट आएगा वहाँ तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका। तो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे भारत में भूमि, उत्तरी भारत में भूमि व्यवस्था का जनक कहा जाता है? Mackenzie, Martin Ward, Lord Ripon, Thomas Munro. उत्तरी भारत में भूमि व्यवस्था का जनक कहा जाता है मार्टिन वर्ड को। ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। एक प्रश्न बड़ा पूछा जाता है एग्जाम में, भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसको कहा जाता है? तो उसका उत्तर है लॉर्ड रिपन। देखिए, मार्टिन वर्ड के भू सर्वेक्षण सुधारों के कारण उसे भारत, उत्तरी भारत में भूमि व्यवस्था का जनक कहा जाता है। मैकेंजी और मार्टिन वर्ड महालवाड़ी व्यवस्था से संबंधित हैं। ठीक है, कल के टेस्ट में रैयतवाड़ी कंप्लीट हो गई, जमींदारी व्यवस्था कंप्लीट हो गई थी, यानी स्थायी बंदोबस्त, और उससे पहले डॉक्ट्रिन लैप्स हम दे, देख चुके हैं, यानी राज्य हड़प नीति और जो है स्थायी राज्य हड़प नीति और लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि भी। देखिए, महालवाड़ी व्यवस्था के तहत जो है लगान की दर 66% तय की गई थी और ब्रिटिश भारत में महालवाड़ी व्यवस्था 30% क्षेत्र में लागू थी। अलग से प्रश्न कभी-कभी कर लेते हैं कि महालवाड़ी व्यवस्था ब्रिटिश भारत में कितने प्रतिशत क्षेत्र में लागू थी, तो 30% क्षेत्र में लागू थी। महालवाड़ी व्यवस्था में भूमि का सर्वेक्षण किया जाता था और भूमि से संबद्ध व्यक्तियों का पूरा ब्यौरा रखा जाता था। आधुनिक यूपी के अधिकांश क्षेत्रों में जो है महालवाड़ी व्यवस्था लागू थी और उत्तर एवं मध्य प्रांत के अलावा पंजाब के कुछ भागों में तथा दक्षिण भारत के कुछ क्षेत्रों में भी महालवाड़ी व्यवस्था को लागू किया गया था। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए, भारत में पहली बार आय पर कर कब लगाया गया था? भारत में पहली बार आय पर कर यानी आयकर लगाया गया था 1860 में। तो भारत में आयकर पहली बार अस्थायी रूप से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से उपजी आर्थिक तंगी के निराकरण के लिए 3 साल के बाद 1860 में लगाया गया था। क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाइए, निम्नलिखित में से किस कमीशन का संबंध सैन्य प्रशासन से है? Railway commission, Hunter commission, Wood commission, Indian Sandhurst commission. सैन्य प्रशासन से संबंधित जो कमीशन है यहाँ पर वो है Indian Sandhurst commission, option number A. देखिए ये नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप उत्तर प्रदेश पीसीएस और उत्तर प्रदेश आर ओ आर ओ की पेड सीरीज प्राप्त कर सकते हैं, यानी पेड Telegram ग्रुप से जुड़ सकते हैं।
तो 1861 के अधिनियम के द्वारा गवर्नर जनरल की काउंसिल में एक सैन्य सदस्य की नियुक्ति का प्रावधान किया गया। कर्जन ने इंपीरियल कैडेट कोर का गठन किया और 1909 में प्रधान सेनापति को भारत सरकार का एकमात्र सैनिक सलाहकार मान लिया गया। 1925 में सर एंड्रयू स्कीन की अध्यक्षता में एक कमीशन बनाया गया। इस कमीशन को इंडियन सैंडहर्स्ट कमीशन भी कहा जाता है और सी आर दास भी इसके सदस्य थे, इसलिए सही उत्तर होगा विकल्प ए। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। प्रथम विधि आयोग का अध्यक्ष कौन था? प्रथम विधि आयोग का अध्यक्ष कौन था? William Bentinck, Rees, Thomas Munro या Macaulay? Macaulay, option number D. तो प्रथम विधि आयोग का गठन 1833 के चार्टर एक्ट के तहत 1834 में किया गया, जिसका अध्यक्ष मैकाले को नियुक्त किया गया। पांचवा प्रश्न है, लोक सेवा आयोग का जनक जो है किसे माना जाता है? भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक लॉर्ड रिपन है और लोक सेवा आयोग का जनक है लॉर्ड कॉर्नवालिस। ठीक है, लोक सेवा यानी सिविल सेवा और पुलिस सेवा दोनों का जनक अगर पूछ ले तो लॉर्ड कॉर्नवालिस ही है। देखिए, लोक सेवा का जनक जो है कॉर्नवालिस को माना जाता है और कॉर्नवालिस ने लोक सेवा के दरवाजे भारतीयों के लिए बंद कर दिए थे। ये बात शुरू होती है 1800 से। लोक सेवकों के प्रशिक्षण हेतु 1800 में कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज स्थापित किया गया। किसके द्वारा? लॉर्ड वेलेजली के द्वारा। अब 1805 में हरफोर्ड में ईस्ट इंडिया कॉलेज की स्थापना की गई। इसके बाद 1833 जो कि है तीसरा चार्टर, इस चार्टर के तहत लोक सेवा में भारतीयों की नियुक्ति का प्रावधान किया गया। यह अलग से ही प्रश्न किया जाता है कभी-कभी। और अठारह सौ तिरपन में जो कि अंतिम चार्टर, इस चार्टर एक्ट के तहत खुली प्रतियोगिता परीक्षा का प्रावधान हुआ तथा 1855 में सिविल सर्विसेज कमीशन की स्थापना की गई। एक नोट यहाँ इंपॉर्टेंट है, अठारह सौ तिरपन तक कमीशन, अठारह सौ तिरपन तक कंपनी के प्रशासनिक अधिकारियों की नियुक्ति कंपनी के डायरेक्टरों तथा बोर्ड ऑफ कंट्रोल द्वारा होती थी। अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट द्वारा ब्रिटिश संसद ने कंपनी के संचालकों से नियुक्ति का अधिकार जो है छीन लिया या वापस ले लिया और भारतीय नागरिक सेवा यानी इंडियन सिविल सर्विसेज में नियुक्तियों के लिए प्रतियोगिता परीक्षा की व्यवस्था की गई। अब इसी से जुड़ा एक और सवाल है, पब्लिक सर्विस कमीशन यानी लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? Wellesley, Charles Aitchison, Lord Cornwallis, William Bentinck. देखिए यहाँ उत्तर लॉर्ड कॉर्नवालिस नहीं है, ये दो अलग-अलग बातें हैं। भारत में पब्लिक सर्विस कमीशन का जनक यानी लोक सेवा का जनक कोई और है और जब वो कमीशन बन जाता है तो उसका अध्यक्ष कोई और है। तो अध्यक्ष नियुक्त किया गया था चार्ल्स एचिसन को, ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर।
तो 1879 में ब्रिटिश सरकार ने एक कानून पारित करके घोषणा की कि भारतीय जो है बिना किसी परीक्षा के उच्चतर पदों पर नियुक्त हो सकते हैं। ठीक है, और इस घोषणा में कहा गया कि किसी भी वर्ष जितने भी इकरारनामे से बंधे सिविल सर्वेंट नियुक्त किए जाएँगे, उनका एक बटे छः भारतीय होंगे जो स्थानीय सरकार द्वारा चुने जाएँगे। 1866 में डफरिन ने चार्ल्स एचिसन की अध्यक्षता में पब्लिक सर्विस कमीशन का गठन किया और इस आयोग ने प्रांतीय सिविल सेवा के गठन की बात कही। यहाँ बी सही उत्तर हो जाएगा, Charles Aitchison. Question number seven पर आ जाइए। ब्रिटिश सरकार ने किस वर्ष यह निर्णय लिया कि सिविल सेवा परीक्षा ब्रिटेन और भारत दोनों जगह एक साथ आयोजित की जाएगी? पहले सिविल सेवा परीक्षा केवल ब्रिटेन में ही आयोजित होती थी, लेकिन अठारह सौ तिरानवे से ये ब्रिटेन और भारत में साथ-साथ होने लगी। तो अठारह सौ तिरानवे से पहले सिविल सेवा परीक्षा ब्रिटेन में आयोजित की जाती थी। अठारह सौ तिरानवे में हाउस ऑफ कॉमन्स ने एक विधेयक पास किया, जिसके अनुसार यह प्रावधान लाया गया कि भारत और ब्रिटेन दोनों जगह सिविल सेवा परीक्षा साथ-साथ होगी। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। इस्लिंगटन कमीशन का संबंध निम्नलिखित में से किस क्षेत्रों में सुधारों से है? लोक सेवा में सुधार, न्यायिक सुधार, शिक्षा में सुधार, स्थानीय स्वशासन में सुधार। इस्लिंगटन कमीशन का संबंध है लोक सेवा में सुधार से। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। देखिए 1912 में सिविल सेवा पर इस्लिंगटन कमीशन का गठन किया गया, जिसे रॉयल कमीशन के नाम से भी जाना जाता है। 1923 में लॉर्ड ली की अध्यक्षता में इस कमीशन का गठन हुआ, जिसने लोक सेवा आयोग के गठन की अनुशंसा की और 1925 में पाँच सदस्यीय लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। सोलह सौ सतासी में सबसे पहले कहाँ पर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का गठन करके स्थानीय स्वशासन की शुरुआत की गई? ये वही स्थानीय स्वशासन है जिसका जनक है लॉर्ड रिपन। बताइए कहाँ पर? बम्बई में, मद्रास में, बंगाल में या पंजाब में? इसका उत्तर है मद्रास, ऑप्शन नंबर बी। तो सोलह सौ सतासी में सबसे पहले मद्रास में म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का गठन करके स्थानीय स्वशासन की शुरुआत की गई। 1870 में मेयो द्वारा वित्त विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत की गई और इस स्थानीय स्वशासी संस्थाओं के लिए कुछ मदें निर्धारित की गईं। आगे जो है इस कार्य को रिपन ने पूरा किया। उसने तहसील बोर्ड बनाने की शुरुआत की। किसने? रिपन ने। और बड़े नगरों में नगरपालिका तथा ग्रामीण क्षेत्रों में स्थानीय बोर्डों का विकास किया रिपन ने। और इन्हीं सुधारों के कारण लॉर्ड रिपन को भारत में स्थानीय स्वायत्त संस्थाओं का जनक या भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है।
1919 के भारत शासन अधिनियम के द्वारा स्थानीय स्वशासन को राज्य के विषय के अंतर्गत कर दिया गया तथा इसे हस्तांतरित विषय माना गया। तो कुछ चीज़ें याद रखिएगा, भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक लॉर्ड रिपन है, सिविल सेवा का जनक लॉर्ड कॉर्नवालिस है, पुलिस सेवा का जनक पूछ ले तो भी लॉर्ड कॉर्नवालिस है, डाक व्यवस्था लाने वाला, रेल चलाने वाला वो डलहौजी है। दसवां प्रश्न है, दो स्टेटमेंट वाला ये सवाल है, महत्वपूर्ण सवाल है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है, दादा भाई नौरोजी ने poverty and un British rule in India, एक तो ये हो गई, comma the wants and means of India दूसरी हो गई, और तीसरी है on the commerce of India जैसे लेखों द्वारा धन निष्कासन सिद्धांत की व्याख्या की। और दूसरा स्टेटमेंट है, रमेश चंद्र दत्त ने अपनी पुस्तक इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया में धन बहिर्गमन सिद्धांत का उल्लेख किया है। ठीक है, भारत से जो धन विदेशों में जा रहा था, जो भारत का खजाना खाली हो रहा था, उसी के ऊपर ये लेख हैं, उनकी किताबें हैं, उनकी पुस्तक हैं, उनकी रचनाएँ हैं, और बिल्कुल दोनों के दोनों सत्य हैं। कभी-कभी स्टेटमेंट बनाकर ही पूछ लेता है कि poverty and un British rule in India के सामने लिख देगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि गलत है। सही उत्तर है दादा भाई नौरोजी। और बहुत पूछते हैं एग्जाम में इस पुस्तक को, the wants and means of India भी और on the commerce of India, इनको भी याद रखिएगा दोनों को। तो सही पूछा है, दोनों के दोनों यहाँ करेक्ट हैं, सी है इसका आंसर। देखिए, दादा भाई नौरोजी ने poverty and un British rule in India, the wants mean the wants and means of India on the commerce of India द्वारा धन निष्कासन के सिद्धांत की व्याख्या की है और रमेश चंद्र दत्त ने अपनी पुस्तक इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया में धन बहिर्गमन के सिद्धांत का उल्लेख किया है। ये एक ही शब्द हैं दोनों। देखिए, रमेश चंद्र दत्त के अनुसार भारत के कुल राजस्व का आधा हिस्सा जो है भारत से बाहर चला जाता था। दादा भाई नौरोजी के अतिरिक्त सी आर दास ने, एस एन बनर्जी ने, जी बी जोशी ने, एम जी रानाडे आदि विद्वानों ने भी धन निकासी के संदर्भ में ब्रिटिश सरकार की आलोचना की है। तो दस प्रश्न थे ये हिस्ट्री के, मॉडर्न हिस्ट्री चल रही है अब, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। नेक्स्ट टेस्ट वीडियो में इसी के आगे से कंटिन्यू करेंगे। इन सभी टेस्ट का पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, उस पर कॉल या व्हाट्सअप करके हर दिन प्रैक्टिस करते रहिए। धन्यवाद।